हलो इस्टूड्स माइने में जतुल सुकला बार्णी टूप्याग राज में आपका स्वागत करता हूं दोस्तों आज हम लोग ओ लेवल के एक एक्जाम M3 R4 C language के बारे में पढ़ने वाल है तो पेपर जो है हमारा वो है M3 R4 ज्यादा तर इस्टुडेंट्स को सिकायद ढाती है कि सर यह पेपर बहुत टुफ मालूम पड़ता है यह पर आसान नहीं होता है तो देखो ऐसी कोई बात नहीं यह पेपर बहुत ही आसान और बहुत ही सरलता से आप इसको कर सकते हैं बस थोड़ा सा कांसेप्चुल होता है कांसेप्ट को अगर हम समझ लें इसके तरीके को हम समझ लें तो हमारे लिए बहुत आसान होता है तो अगर इसके बारे में जैसे कि आपको जानकारी होगी और मैं इसके बारे में आपको बता दूं कि इसका जो एक्जाम होता है वो होता है 100 मांक्स को दोस्तों जब 100 मांक् 40 plus 60 marks के question मिलते हैं मतलब exam जो होगा आपका 3 hour का होगा मतलब 3 घंटे का exam होगा जब 3 घंटे का exam में यह इसके लिए 40 marks के लिए आपको 1 hour मिलते हैं और आपको मिलता है OYAMAR क्या मिलता है OYAMAR और 60 marks के लिए आपको देना पड़ता है descriptive आपको यहाँ पे लिखना पड़ता है यह इसके लिए आपको 2 घंटे मिलते हैं और इसके लिए आपको कितने घंटे मिलते हैं 1 घंटे मिलता है दोस्तों 40 plus 60 के टर्म होगा यहाँ पे 40 questions में आपको 4 टाइप की total questions मिलता है 4 टाइप के question में एक गेंड मार्स का मिलेगा आपको MCQ, Multiple Choice Question, और मिलेगा आपको True and False, मतलब सही और गलत, और थर्ड मिलेगा आपको Match the Column, Match the Column, और फोर्थ मिलेगा आपको Filling the Blanks, Filling the Blanks, देखो दोस्तों यहां जैसा कि हमें पता है कि 50% Marks पाना हमारे दोनों साइड से कमपलसरी होता है, तभी हम पास होता है, मतलब हमें कम से कम 20 नंबर यहां से लाना है और कम से कम 30 नंबर यहां से लाना है, तब हमें मिलेगा क्या मिलेगा दिग्रेड मिलेगा तो यह थोड़ा सा में ध्यान देना है कि हमें किसी एक पॉर्ट्टन को लेकर नहीं चलना है हमें दो के दोनों साइड की कुछिशन को लेकर चलना है मतलब कहने का मतलब इसको हम आसानी से चोटे-चोटे पॉइंट को भी क्लियर करते हुए ऐसे अगे देखते हैं अदें इस्सी लेंग्वेज क्या तो सबसे पहले तो हम यह जानते हैं कि दो कोड़ी छोड़ी आगे लिखा हुए लेंग्वेज मतलब भसा लगई जिए मीडियम अफ कम्यूनिकेसं पासा विचारों के आदान प्रदान का एक माध्यम होती है मतलब किसी language के माध्यम से हम क्या करते हैं मसीन का नाम क्या है Computer, Machine का नाम क्या है दोस्तों? Computer, मतलब किसी Machine से बात करने के लिए हम लोग इस Language का क्या करते हैं? योज करते हैं तो C Language, basic सी एक भासा है, जैसे हमारी Hindi एक भासा है, English एक भासा है, Urdu एक भासा है दोस्तों, वैसे ही C Language भी एक भासा है और यह कुछ नहीं है, उस भासा से अपने विचारों को अधान प्रदान करते हैं, यहां पर क्या करते हैं, इस language की मदद से हम अपने instruction को, अपने निर्देश को क्या करते हैं? कम्प्यूटर तक पहुचाते हैं, कम्प्यूटर को अपनी बात समझाने के लिए हम, देखो और यहां होगा, नहीं होगा, और कम्प्यूटर आपको अपनी language को कुछ बोलेगा, आप समझ नहीं पाओगे, तो इसी दोनों के problem को साल करने के लिए, यह languages बनाए गही, computer language इसे बोला गया, क्या बोला गया उसे, computer languages, देखो, अब इस सबसे पहले ध्यान देते हैं, किसी language क क्या है, एक computer language है, यह क्या है दोस्तों, यह क्या है computer language है, दूसरी बात यहां पे करते हैं, कि यह क्या है, programming language है, एक programming language है, दोखो, programming word से, हमें समझ में आएगा, कि यहां पे program word निकलते हैं, दोखो, program क्या होता है, program और कुछ नहीं, एक तैसुदा काम होता है, तैसुदा काम काने का मतलब जैसे हम घर जाते हैं हम गए हमें नानी के यहां जाना है हम नानी यहां जाने का प्रोग्राम बनाते हैं तो नानी के यहां जाते हैं तो तुम्हारा एक प्रोग्राम जब बनता है तो उसनों हमें क्या लेके जाना है कितने दिन रहना है और क्या करना है यह प्रोग्राम में कई ठेर सारे instructions मतलब निर्द तो कहने काने का program क्या है a sequence of instructions in computer language a sequence of instructions in computer lamb with to get desired result to get desired result is known as a program. क्या कहाजाता है program कहा जाता है one bərहो है तो दोस्तों आगे देखते हम types of programming language तो को प्रोग्रामिंग लेंग्वेज और क्या होती है कितने प्रकायर्गी होती है बस थुड़ा से इसको हम आगे समझते हूं टाइप साफ प्रोग्रामिंग लेंग्वेज इस लेंग्वेज को तीन तरीके से केटेग्राइज कितने तरीके से केटेग्राइज किया गया है तीन तरीके से लो लेवल लैंग्वेश इसको और किस नाम से जाना जाता है और किस नाम से जाना जाता है इसको जानते हैं मसीन लैंग्वेश मसीन लैंग्वेश दूसरी टैप की जो लैंग्वेश होती उसको बोलते हैं असेम्बली लैंग्वेश और एक होती है हाई लेवल लैंग्वेश लेकिन ये क्या है सबसे काठी लैंग्वेश यही होती है कहने का मतलब यह कह और इसका नाम है लेकिन डिभकल होती है देखो इस ट्रॉक्त में जब कंप्यूटर बना इस टाुट की सड़रेस के हम बात करते हैं तो चार्ट जो भी आग्सता उसमें प्रोग्रामिग लोकी जो पहली बारती वे लेड़ी एडा अगस्ता डूस्तों एक वह एक प्रह counselor पहली इडा अ muffin करू कर द बाते हेते रहेहें ये पहली भार प्रोग्राम था ये पहली आगवाठी जाता इस language का यूज किया जाता था इस language को computer directly understand कर सकता था मतला इस language को computer directly understand कर सकता था computer को इसकी बाद cds1 में आती थी यहां पर केवल दो टाइप ने code होते थे या तो 0 या तो 1 0 और 1 और कुछ नहीं यह इस बात को अच्छे से आगे समझेंगे लेकिन अभी के लिए पस इतना समझते हैं कि जीरो और वन पर इस पर सारी की सारी प्रोग्रामीं होती थी इस यह language computer को directly समझ गाते थी अब बात करते हैं असेंबली लाइंग्वेश यह यह second generation से third generation तक यह language से थर्ड जनेरेशन तक यह लाइंग्वेश चली आसेंबली लाइंग्वेश टेंग्वेश यह language computer को जैसे हमें माल लेंटे हमें लिखना है कोई नाम जैसे में लिखना है ए अब एक के लिए हमें क्या करना पड़ेगा एक हमें बाइनरी निकालना पड़ेगा एक जब हम असकाई वैल्यू निकालती है देखो एक वर्ड यहां पर आया असकाई अधिक्तर हमारे एक जहां में मुल्टिपल च्रॉश्च्ट्र में पूंच लिया जाता है इसका दोस्तों नाम होता है अमेरिकन स्टेंडर्ड कोड इन्फार्मेशन इंटर चर्ण तो यहां पर कैपकेल एका वैल्यू होते 65 और इसका जहां बाइन निकालेंगे आशे स्यांग्वेशन थी बहुत ही कम लोग इस लेईगोश को समझ सकते अब बात करते हैं असेंबली लेंगवश की इस language कठीव तो इसको क्या करने के लिए असान करने के लिए असेंबली लेंगवश बनाए गई तो यहां पर जो सारा का सारा नाम काम ओता था उ बहुता निमोनिक्स और कुछ नहीं है, किसी कोड को दिया गया एक नाम, जैसे हमें मान लेटे हैं, हमने लिखा add x, y, इसका मतलब हुआ, x plus y, अगर हमें दो नमबर जोड़ना है, x plus y को, तो हमें निमोनिक्स की फाम में ऐसे लिखते हैं, add x, y, तो देखो दोस्तों, इसी को का साथ होता है किसी कोड को, किसी instruction को, किसी एक कोड में समझ लिया जाए, कहने का मतलब यह है, कि जैसे हम दो लोग हो, आप हो और मैं हो, हमें आपको किसी कोड में बात करना हो, कि भाई, मैं ऐसा काम करूंगा, को तुम ऐसा कर ले ना, तो वैसे यह निमोनिक्स है, कि इसको के वह लेवल लेंग्वेज है, कि हाई लेवल लेंग्वेज है, कि मिडिल लेवल लेंग्वेज है, तो देखो जब ऐसा कभी question आए, तो आपने संदे, यह भी लोग लेवल की ही लेंग्वेज है, कैसी लेंग्वेज है, लोग लेवल की ही लेंग्वेज है, हाई लेवल नहीं है इसका मतलब ये middle भी नहीं एक ऐसी है low level language आब बात करते है high level language इसके standard से इसके standard से इसके standard high मतलब ये user को जितने भी programmer थे Cancer वो ये असानी से समझे आ जाती थी ये similar थी English language के similar थे किसके English language के high level language आसानी से काम किया जा सकता था हर लोग सको समझ सकते थे और भी काफी खासेट थे इसको आगे दीरे दीरे क्या होगा चीजों को समझते जाएंगे हाई-level language जो है हाई-level language पूरा का पूरा काम जैसे आज हम लोग कर रहे तो ऐसे ही होता था मतला अगर हमें लिखना है x plus y तो हम बिल्कुल लिख सकते थे x plus y बास मन्हारी कि नहीं समन्हारी तो ऐसे ही करना है हमें